दोस्तों, आजकल पैरों की समस्याएँ बढ़ रही है। घुटनों के नीचे दर्द जैसी समस्याएँ देखने को मिल जाती है। चीटियाँ जैसी चलने आभास होता है। पैरों के नीचे, तलवों में या घुटने के नीचे नसों में सुई के चुभन जैसे दर्द महसूस होते हैं। ऐसा लगता है कि चुभने जैसी समस्याएँ हैं। इस समस्या को न्यूरोपैथी समस्या के नाम से जानते हैं। यह बंद नसों या नर्वस सिस्टम को कमजोर होने के कारण ऐसी समस्याएँ होती है। आज मैं ऐसे नुस्खे को बताऊँगा जो आप इस घरेलू टिप्स का इस्तेमाल करके आप इस दर्द से, सुई के चुभने जैसी समस्याओं से या घुटने के नीचे नसों में जो दर्द होते हैं उसे दूर कर सकते हैं। चलिए बिना देर के शुरू करते हैं। मैं भनोद कुमार फ्रॉम JAI BALAJEE AYURVED, पलामू, झारखंड। दोस्तों, सबसे पहले आप हल्दी और पानी का इस्तेमाल करें। आप इसे दूध में मिला करके भी ले सकते हैं। हल्दी में करक्यूमिन नामक तत्व होता है जो हमारी बंद नसों को खोलने में मददगार साबित होता है और हमारे न्यूरो सिस्टम को डेवलप करता है। नसों की कमजोरी को भी ये दूर करता है। इसमें एंटी इंफ्लामेशन गुण पाए जाते हैं जो नसों में मौजूद इंफ्लामेशन को कम करते हैं और हमारी गंदगी को साफ करते हैं। यह एक डिटॉक्सीफायर के रूप में भी जाना जाता है। आप इस तरीके से आप हल्दी पानी या दूध और हल्दी का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप गर्म दूध, एक गिलास गर्म दूध या एक गिलास गर्म पानी में आधे चम्मच हल्दी को आप प्रतिदिन खाली पेट सुबह और शाम इस्तेमाल करें। अगर ऐसा करते हैं तो आपकी दर्द की समस्याएँ, नसों की जो कमजोरी है, नसों का नर्वस सिस्टम आपका वीक हो रहा है, सुई के चुभने जैसी समस्याएँ अगर मिलती है तो इसे आप दूर कर सकते हैं। स्वाद के लिए आप हल्दी में शहद या गुड़ भी मिला सकते हैं। आप इसका नियमित रूप से इस्तेमाल करने पर आप पाएँगे कि आपकी ये नर्वस न्यूरोपैथी समस्याएँ हैं, ये आपकी ठीक हो जाती है। दूसरा और आसान घरेलू टिप्स है कि आप अदरक के छोटे-छोटे टुकड़े काटकर आप इसे गर्म पानी में उबाल लें, अदरक पानी पिएं। आप इसमें हल्की नमक भी डाल सकते हैं। स्वाद के लिए इसमें आप आधा इलायची को भी डाल सकते हैं। आप अदरक की पानी को पीते हैं सात से आठ दिनों में तो ये समस्याएँ ठीक होने लगती है। यह एक पेन को भी दूर करने में मददगार साबित होता है। अदरक में ऐसे गुण पाए जाते हैं जो दर्द की समस्याओं से भी छुटकारा दिलाता है। निरंतर इसका इस्तेमाल करने से आपके न्यूरोपैथी की ये जो समस्याएँ हो रही है, पैरों के नीचे तलवों में जलन जैसी समस्याएँ देखने को मिलती है तो आपकी दूर हो जाती है। ऐसा इस्तेमाल करने पर आप कुछ दिनों में पाते हैं कि आपकी जो दर्द की समस्याएँ, चुभने की समस्याएँ, पैर तलवों में जलन की समस्याएँ हैं, वो आपकी ठीक हो जाती है।
तीसरा और आसान घरेलू टिप्स है कि आप ऐसे फूड्स का इस्तेमाल करें जो विटामिन रिच होता है, जैसे vitamin B one, B six और बी ट्वेल्व सफिशियंट आप फूड्स का इस्तेमाल करते हैं जिसमें सफिशियंट रूप में ये विटामिन पाए जाते हैं तो आपके न्यूरोपैथी समस्याओं को दूर करती है। जैसे आप पालक, शिमला, काजू, बादाम का आप इस्तेमाल करें। ऐसा करते हैं, इसमें महत्वपूर्ण रूप से विटामिन बी रिच फ़ूड पाया जाता है, तो आप इस फूड्स का इस्तेमाल करके न्यूरोपैथिक प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। आगे आप मैग्नीशियम रिच फ़ूड का भी इस्तेमाल करें। ऐसे तत्वों का इस्तेमाल करें, ऐसे फूड्स का इस्तेमाल करें जिसमें मैग्नीशियम पाया जाता है। जैसे आप खाना खाने के बाद सौंफ का इस्तेमाल करें, इसमें महत्वपूर्ण रूप से मैग्नीशियम पाया जाता है। सफिशियंट रूप से मैग्नीशियम पालक में भी पाया जाता है, तो पालक का आप इस्तेमाल करें। दोस्तों, आप पनीर का, पालक पनीर भी इस्तेमाल करें, दूध का इस्तेमाल करें, दही का इस्तेमाल करें। ऐसे फूड्स न्यूट्रिएंट्स का इस्तेमाल करें जिसमें मैग्नीशियम और विटामिन बी रिच ज़्यादा होता है। अगर इस टिप्स का इस्तेमाल करते हैं तो आपके पैरों की सुन होने की समस्याएँ, चीटियाँ चलने की समस्याएँ, पैरों के नीचे दर्द की समस्याएँ, चुभन जैसी समस्याएँ, सुबह सो करके उठने के बाद एड़ियों में दर्द की समस्याएँ अगर बनती है तो आप इस घरेलू और आसान टिप्स का इस्तेमाल बिल्कुल करें। कुछ ही दिनों में फायदे आपके नजर आने लगेंगे। दोस्तों, मुझे पूरा उम्मीद है कि आपने मेरी इस वीडियो से कुछ न कुछ नया सीखा होगा। आप इसी तरह स्वस्थ रहें, मस्त रहें। एक वादे के साथ फिर आगे मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। नमस्कार।